नमस्कार दोस्तों सोगत है आप सभी का सरकारी टुडे नियूस के ओफीशल यूटूब चैनल में दोस्तों आप सभी के लिए बड़ी कुछ कबरी है क्योंकि फूर डिपार्टमेंट में आ चुकी है नई भरती जी हाँ दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आप सभी के लिए सरकारी नोकरी की जानकरी लेकर आया है जो की फूर डिपार्टमेंट के तरफ से नई भरती निकाली गई है दोस्तों गर आप कक्चा दस्वी पास हैं बारी पास हैं गर आप एक सरकारी नोकरी पाना चाते हैं तो इन भरतियों के लिए आवेधन जरूर कीजेगा ओफिशल नोटिफिकिशन जारी हो चुका है और इन भरतियों के लिए पूरे भरत से आवेधन मांगे जारें यानि कि भारत की किसी भी राज्य या जिले में आप रिते हैं दोस्तों आप सभी male female लड़के लड़किया जो है आवेधन का सकते हैं तो आवेधन कीजेगा बड़ उससे पहले वीडियो को अंतक जरू देगा हम आपको step by step इस भरती की पूरी जानकाई देंगे आज के इस वीडियो में वीडियो काफी महत्रों होने वाला है आप सभी अभ्यारतियों के लिए और आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक की चुका है आवेधन शुरू हो चुके हैं 14 जुलाई 2023 इसकी लास रेट है कक्षा दसवी बार्वी और ग्रेजट पास के लिए भरती निकाली गई है महीं सालरी आपको 90,000 रुपे पर मंत मिल रही है और दोस्तों अगर आपकी उम्र है 18 से लेकर के 48 साल तक की तो आप सभी या भ्यारती जो है आवेधन करने होगे हैं आवेधन जरूर की सेगा तो चलिए आपको सीधा ओफिशल वापसाइट पर लेके चलते हैं जहां पर हम आपको इन भरतियों की पूरी जानकाई देंगे दोस्तों हमारी जो नमबर वन वापसाइट है वो है सरकारी टूडे नि दोस्तों कलेक्टर काराले की तरफ से जो भरती है वाच्में की है पीओन की है ड्राइवर की है प्रोसेस सर्वर की है इस्टेनों की है असिस्टेन की है लगबग 8,000 पदों पर भरती है जिसके आवेधन आपसे ओफलाइन मागे जा रहे हैं बाइपोस्ट ही एस लिमीट ज क्वालिफिकेशन की बात की जाय योग्यता की तो कक्षा पांचवी से आठवी दस्वी और बार्वी पास सभी अभ्यारती जो है आवेधन का सकते हैं अब दोस्तों आगे बढ़ते हैं बात करते हैं दूसरे नंबर की भरती की जो फूड डिपार्टमेंट की तरफ से निक कम से कम 18 साल है अधिक्तम जो है 38 साल है अप्लिकेशन फीज चनल ओबिसी के लिए 600 है सी एस्ट के लिए 500 है पैमेंट सिर्फ आपको उनलाइन करना है क्वालिफिकेशन में ग्रेजुएट या फिर पोस ग्रेजुट पास अभ्यारती जो है आवेधन का सकते हैं आवेधन ज जानकारी आप इस सुचना से ले सकते हैं यहां पर आपको पूरी भरती की जानकारी के लिए सब्सक्राइब कीजएगा और बेल आइकन जरू दबाएगा जेहीं जे भारत